Assalamu alaikum friends and my dear students, welcome once again to our YouTube channel Unani Scholar. Myself dr.bushra MD Ilmul Adviya. हम लोग पढ़ रहे हैं इस time Mineral origin Drugs Advia MaadanyaArsenic। इसमें आज हम पढ़ेंगे सम्मुल फ़ार के बारे में। सम्मुल फ़ार को साइंटिफिकली से कहा जाता है वाइट ऑक्साइड ऑफ आर्सेनिक। अब चलिए जान लेते हैं इसके मुतरादिफ नाम क्या है सम्मुल फ़ार के। तो सम्मुल फ़ार को Sankhya भी कहा जाता है और इसे फ़ारसी में मर्गमोश और ज़हर आदम भी कहा जाता है। मर्गमोश और ज़हर आदम कहने की वजह ये है क्योंकि इसे खाने के बाद इंसान मर जाता है अगर इसे बिना मुदब्बर किए इस्तेमाल कर लिया जाए या इसकी जो मिक़दार खुराक है अगर उस मिक़दार खुराक से ज़्यादा अगर इसे ले लिया जाए तो ये मुहल्लिक साबित हो सकता है, यानी लीथल है, ये एक तरह का जहर है ये, इसलिए इसको मर्गमोश और ज़हर आदम कहा गया है। और इसे सम्मुल फ़ार भी कहते हैं अरबी में, यानी कि चूहों को मारने वाला, क्योंकि सम्मुल इसको सम्मुल फ़ार को जो चूहे होते हैं उन्हें मारने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसको सम्मुल फ़ार कहा गया है। और इसे ज़रनेख सफ़ेद भी कहते हैं, ज़रनेख हड़ताल को कहते हैं जो कि Sankhya से सम्मुल फ़ार से ही बनाया जाता है। इसको ज़रनेख सफ़ेद कहते हैं क्योंकि सफ़ेद रंग का होता है ज़्यादातर। और इसे कॉमनली आर्सेनिक कहा जाता है, मेटल होता है ये एक। सम्मुल फ़ार एक धात है, एक मेटल है, लेकिन जो हमारे मुतक़द्दिमीन अतिब्बा थे उन्हें इसका पता नहीं था कि ये एक एलिमेंट है, एक इसकी इंडिविजुअल है, ये एक पा एक धात है ये, बल्कि वो इसे उम्दा पारा इन्होंने लिखा है किसी किताब में। किसी किताब में अतिब्बा ने लिखा है कि ये चांदी का जमा हुआ धुआं है और बाज़ किताब में लिखा हुआ है कि ये सोने का धुआं है जो इसकी कान से निकलता है। बहरहाल अतिब्बा को खालिस Sankhya का इल्म नहीं था। यूरोप के साइंटिस्ट ने पहली बार 1733 में इसकी दरियाफ्त की, एज अ मेटल इसको आइडेंटिफाई कराया, दुनिया से रोशनास कराया। सम्मुल फ़ार खालिस हालत में बहुत कम मिलता है, यानी ये प्योर फॉर्म में ज़्यादातर नहीं मिलता। ये दूसरी धातुओं के साथ जैसे लोहा, गंधक, सुरमा वगैरह के साथ ये मिला हुआ होता है और इसके मुख्तलिफ़ रंग होते हैं जो इसी बात पर डिपेंड करते हैं कि इसके साथ कौन सी धात मिली हुई यानी कौन सा मेटल इसके साथ शामिल है, उसी हिसाब से इसके अलग-अलग रंग होते हैं। लेकिन जो खालिस Sankhya होता है यानी जो प्योर सम्मुल फ़ार है वो सफ़ेद सुरमई रंग का होता है और उसमें कुछ चमक भी पाई जाती है और अगर इसको तोड़ा जाए तो ये आसानी से टूट जाता है, इसका सफ़ूफ हो जाता है।
अब इसकी पहचान किस तरह करें कि ये सम्मुल फ़ार ख़ालिस है या नहीं? तो इसकी पहचान के लिए जब इसको जलाया जाता है, तेज़ आंच पर इसको गर्म किया जाता है, तो ये बग़ैर पिघले हुए यानी कि ये मेल्ट नहीं होता और ये वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है, उड़ जाता है। और जब ये वेपर में कन्वर्ट हो रहा होता है तो उस टाइम इससे लहसुन जैसी बू निकलती है। ये इसकी पहचान है। सम्मुल फ़ार का शुमार जहरीली दवाओं में किया जाता है। एक तरह का जहर है ये, इसलिए जब भी इसको दवा के तौर पर हमें इस्तेमाल करना होता है तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको मुदब्बर कर लिया जाए। अगर हम इसे बिना मुदब्बर करे इस्तेमाल कराएंगे तो ये दवा की तरह नहीं बल्कि जहर की तरह काम करेगा। और सम्मुल फ़ार को मुदब्बर करने के बहुत सारे तरीक़े अतिब्बा ने बताए हैं, लेकिन जो इसका एक ख़ास तरीक़ा है वो ये है कि सम्मुल फ़ार का सफ़ूफ़ बना लेते हैं, फिर इसको एक खरल में रखते हैं। खरल आप लोग सब जानते होंगे। खरल में रख के इसमें लीमू का रस यानी कि नींबू का जो रस होता है, लेमन जूस, उसको शामिल किया जाता है। अगर जैसे 10 ग्राम Sankhya है तो उसके लिए 10 एम एल हमें नींबू का रस लेना है और फिर उसमें उसको खरल करना है और उसे उस वक्त तक खरल करना है जब तक कि जो लेमन जूस है वो पूरी तरह से खुश्क ना हो जाए उसके अंदर। और फिर जब वो खुश्क हो जाएगा तो दोबारा इसी मिक़दार में हम उसके अंदर नींबू का रस शामिल करेंगे और ये अमल हमें 7 बार करना है। तो 7 बार करने के बाद इस तरह से Sankhya मुदब्बर हो जाता है, डिटॉक्सीफाई हो जाता है। फिर हम इसको दवा के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके मिज़ाज की बात करें तो इसका मिज़ाज है गरम खुश्क चौथे दर्जे में। चौथे दर्जे की दवाएं आप जानते हैं कि अगर इन्हें मुदब्बर करके हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, इनकी डोज़ का हम एहतियात नहीं करेंगे तो ये एक तरह का जहर साबित होती हैं। अब इसके एक्शंस जान लेते हैं। तो इसमें काफ़ी एक्शंस हैं जिनका फ़ायदा हम तभी उठा सकते हैं तब इसको मुदब्बर करके जिसमें इंसानी पर यानी बदन पर इंसान के इस्तेमाल कराया जाए। तो ये मुक़व्वी बा एक्शन भी रखती है, यानी एफ्रोडीसियक है, जो मेल सेक्सुअल फंक्शंस होते हैं उनको इम्प्रूव करता है ये। और ये मुक़व्वी मैदा होता है, गैस्ट्रिक टॉनिक है ये। दाफ़े अमराज बलगमी है, जो बलगमी अमराज की लिस्ट हमने बताई है, जो यूनानी में बलगमी अमराज तसव्वुर किए जाते हैं उन सबको ये दफ़ा करता है यानी दूर करता है। मुक़व्वी आसाब है, नर्वाइन टॉनिक है ये, आसाब को क़ुव्वत देता है और जो आसाबी फंक्शंस होते हैं नर्वाइन फंक्शंस को इम्प्रूव करता है। मुसफ़्फ़ी दम है, ब्लड प्यूरीफायर है, यानी खून के अंदर कोई फसाद लाहिक हो गया है तो ये उसको दूर करता है। यूनानी का नज़रिया है कि जितने भी जिल्दी अमराज होते हैं उसकी वजह ये होती है कि खून के अंदर कोई फसाद लाहिक हुआ है, इसलिए सारे जिल्दी अमराज में यानी स्किन डिसीज़ में हम मुसफ़्फ़ी दम अद्विया को इस्तेमाल कराते हैं।
और ये क़ातिल किर्म शिकम है। क़ातिल यानी कि ख़त्म करने वाला, कत्ल करने वाला, किर्म शिकम यानी कि पेट के कीड़े। तो ये जो पेट के कीड़े होते हैं उनको भी ये ख़त्म करता है, एंटीहेलमिंथिक होता है ये। और ये मुजफ़्फ़िफ़ भी होता है, यानी सिकैक्टिव है, ज़ायद रतूबात होती हैं तो ये उनको खुश्क करता है। और ये अक्काल एक्शन यानी ये कोरोसिव एक्शन भी रखता है अपने अंदर। अब बात करते हैं इसके यूजेस की। तो हम इसको इस्तेमाल कराने से पहले हम आपको एक बात ये बता दें कि Sankhya को इस्तेमाल कराते वक्त बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है, क्योंकि Sankhya और ये सम्मुल फ़ार जो होता है ये खून में बहुत जल्दी जज्ब हो जाता है, बहुत जल्दी इसका रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन होता है खून में। इसलिए ये लाज़मी है कि इसको खाली पेट इस्तेमाल नहीं कराना चाहिए, बल्कि मरीज़ को खाना खाने के बाद इसको इस्तेमाल कराना चाहिए। और जब मरीज़ इसको इस्तेमाल कराएं कराएँ इसे तो मरीज़ को ये बात ज़रूर बतानी चाहिए कि इसके इस्तेमाल के साथ उसको घी या दूध का इस्तेमाल ज़रूर करना है। और चूँकि ये चौथे दर्जे में गर्म खुश्क है, इसलिए इसे सर्दियों के मौसम में ही इस्तेमाल कराया जाए तो ज़्यादा बेहतर होता है। और वो लोग जिनका मिज़ाज गर्म होता है, जो हर मिज़ाज के लोग होते हैं, उन्हें इसके इस्तेमाल से गुरेज़ कराना चाहिए, उन्हें इस्तेमाल नहीं कराना चाहिए। और अगर कोई मरीज़ शदीद बीमारी के अंदर मुब्तला है, उसे कोई बहुत ज़्यादा क्रोनिक या कोई एक्यूट इसकी इस तरह की कंडीशन है, कोई बीमारी है उसे, तो उसमें हम इसको इस्तेमाल नहीं करा सकते हैं। और अगर इसके इस्तेमाल के बाद मरीज़ को कोई, आपको लग रहा है कि मरीज़ को कोई साइड इफ़ेक्ट आ रहा है, कोई टॉक्सिक सिम्टम हो रही है, उसे लूज़ मोशंस हो रहे हैं, पेट में मरोड़ हो रहा है, बेचैनी हो रही है, घबराहट हो रही है, तो फिर इसका इस्तेमाल हमें बंद करा देना चाहिए, इसे डिसकंटिन्यू कर देना चाहिए। इसका इस्तेमाल कराया जाता है आम जिस्मानी कमज़ोरी में और फ़ख़्रुद्दम में। आम जिस्मानी कमज़ोरी तो आप लोग समझ रहे होंगे, जनरल बॉडी वीकनेस, और फ़ख़्रुद्दम कहा जाता है अनीमिया को। इसमें जो हीमोग्लोबिन होता है उसका परसेंटेज बॉडी में कम हो जाता है। तो ये मुशाहिदा किया गया है कि अगर सम्मुल फ़ार को एक तंदुरुस्त बदन पर, एक नॉर्मल पर्सन पर जिसे हीमोग्लो जिसे हीमोग्लोबिन की कमी नहीं है, अनीमिक नहीं है, अगर उसे हम इस्तेमाल करा रहे हैं तो उसमें इसका मौलिद दम यानी कि खून को पैदा करने वाला एक्शन नहीं होता। लेकिन अगर किसी ऐसे मरीज़ में हम इसको इस्तेमाल करा रहे हैं जो अनीमिक है, जिसके अंदर खून की कमी है, तो ये देखा गया है कि ये मौलिद दम एक्शन पैदा करता है उसमें, यानी हीमोग्लोबिन काउंट को बढ़ाता है, आरबीसी को बढ़ाता है, जिसकी वजह से जो खून की कमी है वो दूर हो जाती है। और जो और खून की कमी की वजह से मरीज़ को कमज़ोरी का एहसास होता है, उस कमज़ोरी को भी दूर करता है।
क्योंकि जैसे अभी हमने पढ़ा ये मुक़व्वी बा है, इसलिए इसको ज़ोफ़ बा में इस्तेमाल कराएंगे। और ज़ोफ़ बा से रिलेटेड जो सारी कंडीशन होती हैं, सुरअत इंज़ाल, जरियान मनी, रिक़त मनी, इन सब में इसको इस्तेमाल करा सकते हैं। ये मुक़व्वी आसाब है, इसलिए इसको ज़ोफ़ आसाब में इस्तेमाल कराएंगे। और आसाब की कमज़ोरी की वजह से जो सब बीमारियां होती हैं इन सब में इसको इस्तेमाल कराएंगे। आसाबी और बलगमी अमराज, इसमें किसका शुमार होता है आसाबी और बलगमी अमराज में? जैसे इर्क़ुन्निसा, जिसको शियाटिका या लंगड़ी का दर्द कहा जाता है, और ये फ़ीमेल्स में ज़्यादातर होता है शियाटिका। ये लेग में होता है, पूरी ऊपर थाई से लेकर ये नीचे टखने तक जाता है। और इसको फालिज में हम इस्तेमाल करा सकते हैं, लखवा में, ज़ीक़ुन नफ्स में, उसाबा में। उसाबा कहा जाता है पट्टी को। ये एक किस्म का ये सर दर्द होता है जो उस मुकाम पर होता है सर पे जहाँ पर पट्टी बांधी जाती है, यानी कि माथे पर। और शक़ीक़ा, शक़ीक़ा कहा जाता है माइग्रेन को। ये बहुत सीवियर पेन होता है जो कि सर के एक साइड में होता है ये। और ये मुसफ़्फ़ी दम है, इसलिए हम इसको जिल्दी अमराज में इस्तेमाल कराएंगे, जैसे आतशक, जुज़ाम, बर्स वगैरह, इन सब में हम इसको इस्तेमाल करा सकते हैं एक्सटर्नली ज़िमाद बना के, और इंटरनली भी इसका कुश्ता इस्तेमाल कराया जाता है। चलिए अब इसकी मिक़दार खुराक की बात करते हैं। तो इसकी मिक़दार खुराक अगर हम इसका सफ़ूफ़ बनाकर इस्तेमाल करा रहे हैं, और ये मुदब्बर करने के बाद ही है इसका सफ़ूफ़ भी, तो उसको हम एक से पाँच मिलीग्राम की मिक़दार में हम इसको इस्तेमाल कराएंगे। और अगर इसका कुश्ता बनाया गया है तो इसके कुश्ते की मिक़दार खुराक है एक से तीन मिलीग्राम। इसकी मिक़दार खुराक बहुत ध्यान से आपको देनी है, क्योंकि इसकी अगर मिक़दार खुराक हम ज़्यादा दे देंगे, यहाँ तक कि अगर एक सौ पच्चीस डेढ़ सौ मिलीग्राम तक भी अगर हम दे देंगे तो वो भी मुहलिक साबित हो सकती है, लीथल हो सकती है, मरीज़ की मौत हो सकती है उससे। अब इसका मुज़िर असर की बात करते हैं। अगर ये एक तरह का जहर साबित होता है, अगर इसको ज़्यादा ड्यूरेशन तक, लॉन्ग ड्यूरेशन तक अगर इस्तेमाल कराया जा रहा है तो क्या होता है कि इसके थोड़ी थोड़ी मिक़दार बॉडी के अंदर अकुमुलेट होती रहती है। वो एक एकदम से फ़ौरन से एक टॉक्सिसिटी, टॉक्सिक इफ़ेक्ट ज़ाहिर नहीं करती, बल्कि एक टाइम पर आकर जब एक ऑप्टिमम उसके अंदर डोज बॉडी के अंदर कलेक्ट हो जाती है जो टॉक्सिक इफ़ेक्ट प्रोड्यूस कर सकती है, उसके बाद इसकी बहुत सीवियर टॉक्सिसिटी देखने में आती है। इसलिए इसको ज़्यादा लंबे वक्त तक इस्तेमाल नहीं कराना चाहिए, बल्कि बीच में इसको गैप कर कर के इस्तेमाल कराना चाहिए मरीज़ को। इसका मुसले है रोगनियात और दूध। जैसा कि हमने बताया कि जब भी हम मरीज़ को इस्तेमाल करा रहे हैं तो ये ज़रूरी है कि इसको रोगनियात या दूध पीने की हिदायत मरीज़ को ज़रूर करनी है हमें साथ में।
इसका मशहूर मुरक्कब है कुश्ता सम्मुल फ़ार और जौहर सीन, जौहर सीन बनाया जाता है इसे। इसको जौहर सीन इसलिए कहा गया है क्योंकि अगर इसकी ज़्यादा मिकदार खुराक मरीज़ को दे दी जाए तो एक तरह का ये जहर साबित होता है और ये इतनी जल्दी ये असर करता है कि मरीज़ को अगर खा लिया है उसने तो उसकी इंस्टेंट डेथ हो जाती है। अगर आप उससे पूछेंगे कि क्या चीज़ खाई है, किस चीज़ से टॉक्सिटी हुई है, तो वो पूरा आपको इसका नाम भी नहीं बता पाएगा सम्मुल फ़ार का, सिर्फ सीन ही बोल पाएगा, इतने में ही उसकी डेथ हो जाएगी। इसीलिए इसका नाम जौहर सीन दिया गया है इसे। ओके स्टूडेंट, थैंक यू. उम्मीद है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी और कोई क्वेरी हो तो आप हमसे।